अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो वीलॉग में आपसे बात करूंगा पाकिस्तान क्रिकेट के हवाले से, और वो भी उन दो खिलाड़ियों के मुतल्लिक जो अपनी मदद आपके तहत अपना इलाज कराने के लिए लंदन पहुंच गए हैं। जी हां, मैं उन्हीं दो खिलाड़ियों की बात कर रहा हूं जिनका चर्चा इस वक्त सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पर बिल्कुल अपने अरूज पर है। Shaheen शाह अफरीदी की बात करें तो पाकिस्तान क्रिकेट का बेहतरीन सितारा जिसने पाकिस्तान को कई फतूहात से हमकिनार भी किया, ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पाकिस्तान सुपर लीग के सातवें एडिशन की जो चैंपियन बनी टीम, उस टीम के कप्तान, लाहौर कलंदर टीम के कप्तान भी थे वो और हैं भी। इन दिनों वो अपने घुटने की इंजरी के इलाज के लिए लंदन में मौजूद हैं, लेकिन अफसोस कि उनको इस इलाज के लिए जाने के लिए खुद अपने पास से टिकट खर्च करके जाना पड़ा। क्रिकेट हलकों में इस बात पर बहुत तनकीद की जा रही है कि Shaheen शाह अफरीदी के वो 40-45 दिन वो जो टीम के साथ दौरा यूरोप में रहा, एशिया कप में दुबई में रहा, उसका जिम्मेदार कौन है? उस वक्त उसकी इंजरी को के इलाज के लिए या उसके रिहैब के लिए क्यों इकदाम नहीं किए गए? अभी Shaheen शाह अफरीदी का ये मामला जेर बहस ही था कि इतने में दूसरी खबर भी मंजरे आम पर आ गई, जिसमें पाकिस्तान टीम के ओपनिंग बल्लेबाज जो हैं fakhar zaman, उनके बारे में भी खबर आ गई, जिसकी तस्दीक भी हमने की कि fakhar zaman भी अपने खुद खर्चे पर टिकट लेकर लंदन पहुंचे हैं ताकि उनको भी जो घुटने की इंजरी है उसका वो वहां पर इलाज करा सके। दर्जा दोम की उनकी भी टखने की इंजरी है, जिसकी वजह से वो चार से छह हफ्ते तक इंटरनेशनल क्रिकेट समेत लोकल क्रिकेट से भी दूर रहेंगे। जो क्रिकेट जो माहिरीन है, जो क्रिकेट के जो एक्सपर्ट है, मेडिकल एक्सपर्ट, उन्होंने चार से छह हफ्ते तक उनको मुकम्मल तौर पर क्रिकेट से दूर रहने का मशवरा दिया है। यहीं तक नहीं, Pakistan Cricket Board से राब्ता किया गया तो Pakistan Cricket Board ने भी इस पर वाज़े गुज़िश्ता रात भी एक प्रेस रिलीज जारी की, एलामिया जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि ये प्लेयर्स हैं ये Pakistan Cricket Board की जिम्मेदारी है। अगर कोई प्लेयर अपने खर्चे पर चला भी गया है तो वो उसके जो पैसे हैं वो रीइम्बर्स करने के लिए वो तैयार है और करेंगे भी। बहुत अच्छी बात। लेकिन वो जो जिस 40-45 रोज गफलत की गई Shaheen शाह अफरीदी के असल इलाज की जानिब, उसका जिम्मेदार कौन है? इस हवाले से Pakistan Cricket Board ने कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया।
ताहम दूसरी जानब Fakhar zaman जो अपनी टिकट खर्च करके लंदन में इस वक्त पहुंच चुके हैं इलाज कराने के लिए। अब देखना यह है कि Fakhar zaman की रिहैब में कितना वक्त लगता है और Shaheen शाह अफरीदी की रिहैब होकर वापस इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी में कितना टाइम दरकार है। अच्छी बात है कि दोनों खिलाड़ियों ने बर वक्त फैसला किया और खुद अपना इलाज कराने के लिए लंदन पहुंच गए। अब Pakistan Cricket Board की यह जिम्मेदारी बनती थी कि वो खिलाड़ियों के लिए मेडिकल सहूलियात का भी बंदोबस्त करता, लेकिन क्योंकि अब इंग्लैंड के खिलाफ होम सीरीज अपने सर पर आ गई है, दोनों टीमें कराची में पहुंच चुकी हैं और ऐसे में कोई मजीद पंडोरा बॉक्स नहीं खोलना चाहिए जिससे पाकिस्तान टीम के खिलाड़ियों का मोराल डाउन होगा। क्योंकि पाकिस्तान अगर वर्ल्ड कप में जा रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि पाकिस्तान टीम बुलंद अजाइम लिए वहां पर जाए और उस वहां पर वर्ल्ड कप रवानगी से कबल जो इंग्लैंड के खिलाफ होम सीरीज है उसमें अच्छा परफॉर्म करे। पूरे शायकीन क्रिकेट की दुआएं पाकिस्तान टीम के साथ है, बाबर आजम अलेवन के साथ है, क्योंकि बाबर आजम अलेवन को इंग्लैंड के खिलाफ मुश्किलात का सामना हो सकता है, क्योंकि इंग्लैंड टीम भी अपने वर्ल्ड कप की तैयारियों के सिलसिले में यहां पहुंची है, यहां से फिर वो ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो जाएगी। ये सीरीज भी बहुत अहमियत के हामिल है। तो यही की जाती थी कि अगर Shaheen शाह अफरीदी के वो 40 दिन ज़ाया ना होते तो Shaheen शाह अफरीदी इस वक्त इंग्लैंड के खिलाफ इंटरनेशनल क्रिकेट खेलकर अपने वर्ल्ड कप से पहले अपने रिदम को बहाल कर लेते। लेकिन अफसोस कि कुछ चंद लोगों की नादानी की वजह से और गलत मनसूबाबंदी की वजह से Shaheen शाह अफरीदी इंग्लैंड के खिलाफ आप लोगों को नजर एक्शन में नहीं आएंगे। इस बात का भी इंकशाफ किसने किया? Shaheen शाह अफरीदी के अपने खर्चे पर इंग्लैंड में इलाज करा रहे हैं, इस बात का इंकशाफ साबिक कप्तान बूम बूम अफरीदी ने किया। बूम बूम अफरीदी का कहना था कि शाहिद जो Shaheen शाह अफरीदी हैं वो अपने खर्चे पर, और उन्होंने Pakistan Cricket Board पर नाराजगी का भी इजहार किया। बनता भी था कि वो ऐसा ही करते। अब जरूरत इस अमर की है कि Pakistan Cricket Board फौरी तौर पर उन खिलाड़ियों के लिए दुनिया बैनुल अक़वामी जो शोहरत याफ्ता मेडिकल स्टाफ है उसकी खिदमात हासिल करके उनके रिहैब के लिए इंतजामात करे। लेकिन Pakistan Cricket Board को इस बात की दाद भी देनी होगी कि उसकी आंख देर से जरूर खुली, लेकिन उसने फौरी तौर पर इन बातों की तस्दीक भी की और तरदीद भी की और ये भी कहा कि हम उनके खिलाड़ियों के जो अखराजात आ रहे हैं उसको रीइम्बर्स करेंगे। नाज़रीन, ये था मेरा आज का वीलॉग जिसमें मैं आप लोगों को बताना चाहता था आज क्रिकेट में क्या हो रहा है, क्योंकि दूसरी जानिब इंग्लैंड टीम यहां पर पाकिस्तान में पहुंच चुकी है, उस हवाले से भी आपको बाखबर रखता रहूंगा। अगली वीडियो तक आपसे इजाजत चाहूंगा। अल्लाह हाफिज।